ऐसा लगता है कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे उद्धव ठाकरे समूह को रोजाना झटका दे रहे हैं। ठाणे में महापौर आवास परिसर में हो रहे कार्यक्रम में आज मुंबई में दादी नानी और पूर्व पार्षद अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ प्रवेश कर रहे हैं। शिवसेना में कांदिवली बीएमसी वार्ड नंबर 28 के पार्षद एकनाथ हुंदारे और मध्य के पूर्व पार्षद गणेश भंडारी समेत सैकड़ों समर्थक यहां पार्टी में शामिल हो रहे हैं।
क्लस्टर डेवलपमेंट ये बहुत ही लाखों परिवारों के लिए महत्वपूर्ण प्रकल्प है, रीडेवलपमेंट का प्रकल्प है। जो धोखादायक जर्जर इमारतों में रहते हैं उनके लिए ये परमानेंट सॉल्यूशन है और पिछले कई सालों से इसके लिए हम लोगों ने संघर्ष किया है। सदन में भी, सदन के बाहर रास्तों पर भी आंदोलन हुआ है, कई बार हमें निलंबित होना पड़ा, लेकिन इस क्लस्टर को जब देवेंद्र फडणवीस जी मुख्यमंत्री थे तभी सही मायने में चालना मिली। उसके जो क्लस्टर योजना है उसे आगे बढ़ाने का मौका मिला। नगर विकास मंत्री के हैसियत से मैंने कई खामियां और त्रुटियां दूर करने का काम किया। आज मैं खुद को भाग्यवान समझता हूं कि मुख्यमंत्री होने के बाद ये क्लस्टर बहुत ही सुलभ और इसमें जो भी त्रुटियां खामियां थी उसे पूरी तरह दूर हो गई और ये जो धोखादायक जर्जर इमारतों में रहने वाले लाखों लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद ये प्रकल्प साबित होगा। ये यहाँ पर सिर्फ बिल्डिंगें खड़ी नहीं होगी, सभी एम्यूनिटीज़ है, बड़े रास्ते हो जाएंगे, मैदान हो जाएंगे, गार्डन्स हो जाएंगे, हेल्थ की फैसिलिटी हो जाएंगी। एक नए शहर के रूप में ये क्लस्टर के माध्यम से ये पुनर्विकास होगा। आरोप करने का काम आरोप करते हैं, लेकिन मैं आरोपों को आरोपों से उत्तर नहीं दूंगा। मैं काम के जरिए उनको उत्तर दूंगा, जवाब दूंगा। और आज आप देखोगे ये क्लस्टर का सिर्फ नारियल नहीं फूटेगा, इसकी काम की शुरुआत हो जाएगी।